इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे आइल्स टी टेन के दोस्तों आज के होने वाले सेकेंड मैच के बारे में। दोस्तों आज का सेकेंड मैच एसएस और दोस्तों सीपी टीम के बीच खेला जाएगा। यह मैच दोस्तों ध्यान रखिएगा रात के 12 बजे से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस मैच से रिलेटेड अपना स्मॉल लीग का टीम शेयर कर रहा हूं और साथ ही साथ दोस्तों यदि आप खुद से इस मैच में टीम बनाना चाहते हो स्मॉल लीग और दोस्तों ग्रैंड लीग का, तो इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो में सभी प्लेयर का प्रॉपर स्टैट्स मैंने प्रोवाइड कर दिया है। उनका दोस्तों अभी तक टूर्नामेंट में कैसा परफॉर्मेंस रहा है, बैट्समैन दोस्तों कब बैटिंग करने आते हैं, बॉलर दोस्तों कब बॉलिंग करेंगे, आज के मैच में दोस्तों आप किन्हें कैप्टन बीसी बना सकते हो स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में दोस्तों आप किन पे रिस्क ले सकते हो उनका टूर्नामेंट का परफॉर्मेंस के आधार पे, सभी को दोस्तों आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो आप सभी दोस्त वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, कोई क्वेश्चन हो नीचे आप दोस्तों कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। और जो भी दोस्तों मैं स्मॉल लीग का टीम दिया हूँ, यदि टॉस के बाद दोस्तों टॉस को ध्यान में रखते हुए उस कॉम्बिनेशन में कोई भी चेंजेस करना होगा तो फाइनल कॉम्बिनेशन मैं दोस्तों आपको फिर से अपडेट करके टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ठीक ना दोस्तों।
अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग एसएस और दोस्तों सीपी के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा हिलेरी, जो दोस्तों आपको ओपन बैटिंग करने आएंगे और अभी तक इस टूर्नामेंट में बैटिंग से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस भी रहा है। चार मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 97 रन स्कोर किए है। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको बेंजामिन का ऑप्शन मिलेगा। बेंजामिन दोस्तों एक हिट एंड मिस टाइप का प्लेयर है, ठीक ना। आते ही दोस्तों ये सिक्स मारने का सोचता है। यदि दोस्तों दस बॉल खेल लेता है तो उस मैच में दोस्तों थर्टी प्लस स्कोर कर देगा। यदि दोस्तों दस बॉल नहीं खेलता है तो ध्यान रखिएगा जीरो रन एक रन भी स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक इस टूर्नामेंट में चार मैच इन्होंने खेला है, ठीक ना, जिसमें दोस्तों दो मैच में ना इन्होंने जीरो रन का स्कोर किया था, स्टार्टिंग में ही आउट हो गए थे। बट दो मैच में दोस्तों एक मैच में फिफ्टी प्लस स्कोर किए और एक मैच में ट्वेंटी प्लस स्कोर किए। That means यदि टिक जाते हैं तो आपके लिए दोस्तों मस्ट इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। मैं रिकमेंड करूंगा स्मॉल लीग में दोनों को रख लेना, ग्रैंड लीग में दोस्तों आप डेफिनेटली बेंजामिन पे रिस्क जरूर लीजिएगा ड्रॉप करके, ठीक ना। अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन, तो बैटिंग सेक्शन में दोस्तों एस रिगेज आपके टीम में होने चाहिए। अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर है दोस्तों, बॉलिंग थोड़ा सा कम करते हैं बट इंपॉर्टेंट रहेंगे।
अभी तक टूर्नामेंट में चार मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 68 रन स्कोर किए और चार मैच में दो ओवर बॉलिंग करके आपको एक विकेट प्रोवाइड किए। और बैटिंग पोजीशन भी दोस्तों हमेशा इनका टॉप ऑर्डर में ही दिखेगा। ओपन बैटिंग करेंगे नहीं तो दोस्तों आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आ जाएंगे। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको डी मॉर्निंग का ऑप्शन मिलेगा। अच्छे दोस्तों हार्ड हिटर बैट्समैन है, सेकेंड राउंड बैटिंग करने आते हैं। परफॉर्मेंस तो अभी तक टूर्नामेंट में चार मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 57 रन स्कोर किए हैं। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको नाटरम का ऑप्शन मिलेगा। अब दोस्तों देखो मैं इन्हें राइट now team में नहीं रखूंगा। अब देखो यदि आप ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहां पे आप दो बैट्समैन के साथ जा सकते हो तो रिगेज और दोस्तों मेनोई को टीम में रखिएगा और दोस्तों आगे बढ़ जाइएगा। लेकिन यदि दोस्तों आप ऐसे कोई प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहां पे दोस्तों तीन बैट्समैन रखना कंपलसरी होता है, फिर दोस्तों वहां पे आप नीचे से नाटरम को ट्राई कर सकते हो। नाटरम का परफॉर्मेंस देखें तो चार मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें आपको बैटिंग से 21 रन स्कोर किए। नीचे दोस्तों इनसे बेटर तो कोई खास ऑप्शन है नहीं, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा आपको कंफ्यूज नहीं करूंगा और मैक्सिमम प्लेयर दोस्तों खेलेंगे भी नहीं। अब बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन, तो ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा आर विलियम्स, जो दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक चार मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से 101 रन स्कोर किए और चार मैच में तीन ओवर बॉलिंग करके आपको एक विकेट प्रोवाइड किए। ओपन दोस्तों बैटिंग करने आएंगे, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट नहीं मस्ट इंपॉर्टेंट पिक है।
दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको आर जोन का ऑप्शन मिलेगा। अब दोस्तों देखो आर जोन का ना बैटिंग से बहुत ख़राब परफॉर्मेंस रहा है, लेकिन बॉलिंग से आप इग्नोर नहीं कर सकते हो। बहुत ही अच्छा इन्होंने बॉलिंग से परफॉर्मेंस किया है। अभी तक चार मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें आपको बैटिंग से सत्रह रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों बॉलिंग से चार मैच में आपको तीन विकेट प्रोवाइड भी किए और आठ ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी की है। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको डक्कन का ऑप्शन मिलेगा। एवरेज सा दोस्तों प्लेयर है। देखो सिलेक्शन परसेंटेज इनका हाई इसलिए जा रहा है ना क्योंकि लास्ट मैच में इन्होंने दो ही ओवर में आपको तीन विकेट प्रोवाइड कर दिए थे। लेकिन एक और चीज़ मैं ऐड कर दूं दोस्तों, उससे पहले इनका परफॉर्मेंस बहुत ही ख़राब था। अभी तक देखो तो इन्होंने चार मैच खेला है जिसमें आपको तीन विकेट प्रोवाइड किए और ये तीन विकेट दोस्तों इन्होंने लास्ट ही मैच में लिया है, उससे पहले दोस्तों इन्हें विकेट नहीं मिला था। तो सिलेक्शन परसेंटेज हाई है, स्मॉल लीग में आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन जीएल में दोस्तों आप इनके जगह किसी और प्लेयर पे भी आप डेफिनेटली रिस्क भी ले सकते हैं। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको नया का ऑप्शन मिलेगा। कंसेंटली दोस्तों आपको सभी मैच में दो दो ओवर का बॉलिंग करते हैं, अच्छे बॉलर है। लास्ट मैच में ओपन भी बैटिंग करने आ गए थे बट स्टिल बैटिंग से कुछ किए नहीं थे, बट आप ट्राई कर सकते हो। चार मैच खेले टूर्नामेंट में जिसमें अभी तक आपको दो विकेट प्रोवाइड भी किए और चार मैच में सात ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी की है। फिर अदरवाइज दोस्तों नीचे से चाहो तो जो मैंने ऊपर में डक्कन को ट्राई किया, आप इनके जगह नीचे से ओलिवर पर आप रिस्क ले सकते हो, क्योंकि कैप्टन दोस्तों इन्हें सभी मैच में दो दो ओवर बॉलिंग देता है। अभी तक टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस देखें तो चार मैच खेले जिसमें दोस्तों आपको दो विकेट प्रोवाइड भी किए और सात ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग भी की है, ठीक ना। तो ये वाला दो, दोस्तों रोटेशन ध्यान रखिएगा। मैं भी दोस्तों टॉस के बाद मैं इनको ड्रॉप करके नीचे से ओलिवर को टीम में रख लूँ। मैं राइट now safe जा रहा हूँ। अब बात करें दोस्तों हम लोग बॉलिंग सेक्शन, तो बॉलिंग सेक्शन में आइएगा तो दोस्तों आपको इवार्ड का ऑप्शन मिलेगा, जिन्हें दोस्तों आपको एक सिंगल कॉम्बिनेशन से भी ड्रॉप नहीं करना है, ठीक ना।
मस्ट इंपॉर्टेंट पिक है बिकॉज टूर्नामेंट में इन्होंने परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा किया है। चार मैच खेले जिसमें आपको बैटिंग से सत्रह रन स्कोर किए और वहीं दोस्तों चार मैच में आपको बॉलिंग से भी देखो तो आठ ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके आपको तीन विकेट प्रोवाइड भी किए है। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको संत पॉल का ऑप्शन मिलेगा। अच्छे दोस्तों ऑलराउंडर प्लेयर है, बैटिंग भी दोस्तों आपको चार नंबर पे करने आ जाते हैं और साथ ही साथ दो ओवर तो आपको बॉलिंग करते ही है। परफॉर्मेंस देखें तो अभी तक टूर्नामेंट में तीन मैच ही खेले जिसमें आपको बैटिंग से पचास रन स्कोर कर चुके हैं और वहीं दोस्तों तीन मैच में बॉलिंग से चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके आपको दो विकेट प्रोवाइड भी किए। गलती से भी दोस्तों ड्रॉप इन्हें भी नहीं कीजिएगा, ठीक ना। और मैं तो रिकमेंड करूंगा ग्रैंड लीग में आप इनको कैप्टन बीसी भी ट्राई कर सकते हैं। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एस लुइस का ऑप्शन मिलेगा। लुइस दोस्तों अभी तक टूर्नामेंट में चार मैच खेले जिसमें आपको सात ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए और चार मैच में दोस्तों आपको तीन विकेट प्रोवाइड किए। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको डी साइरस का ऑप्शन मिलेगा। परफॉर्मेंस देखे तो अभी तक टूर्नामेंट में चार मैच खेले जिसमें दोस्तों आपको एक विकेट प्रोवाइड किए और आठ ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट दोस्तों क्या है तो सभी मैच में कैप्टन इन्हें दो दो ओवर का बॉलिंग दे रहे हैं। सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही कम जा रहा है। जीएल में दोस्तों आप इन पर रिस्क ले सकते हैं। फिर नीचे आएगा दोस्तों टाइसन का ऑप्शन मिलेगा। लास्ट मैच दोस्तों खेल नहीं रहे थे इसलिए इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी कम है और इसलिए मैं ट्राई भी नहीं कर रहा हूँ। बट यदि दोस्तों ये प्लेइंग इलेवन में आते हैं तो दोस्तों ध्यान रखिएगा जीएल के लिए एक अच्छे ऑप्शन बनेंगे यदि दोस्तों इनकी टीम बॉलिंग फर्स्ट करती है, ठीक ना। बॉलिंग सेकेंड करे तो फिर दोस्तों आप इन्हें ड्रॉप कर दीजिएगा। परफॉर्मेंस देखें तो अभी तक टूर्नामेंट में दो मैच खेले जिसमें आपको दो ओवर बॉलिंग की और आपको दो विकेट प्रोवाइड भी की है। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको लास्ट ऑप्शन जे टेलर का मिलेगा। टेलर का दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज छः है। परफॉर्मेंस देखें तो टूर्नामेंट में चार मैच खेले जिसमें आपको दो विकेट प्रोवाइड किए और छः ओवर कंप्लीट बॉलिंग की है। डैट मीन दोस्तों इन्हें भी देखो तो कैप्टन सभी मैच में एटलीस्ट एक से दो ओवर बॉलिंग देता है। अब ये मैं नहीं करूंगा कि आप इन्हें स्मॉल लीग में ट्राई कर लेना। स्मॉल लीग में दोस्तों हम लोग टेलर को नहीं ट्राई करेंगे। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप ये लुइस के जगह आप इनको ट्राई कर सकते हो और स्पेशली तब जब दोस्तों सीपी की टीम बॉलिंग फर्स्ट करती है। बॉलिंग सेकेंड करे तो फिर भाई लुइस को आप इंपॉर्टेंट पिक में रखिएगा क्योंकि लुइस दोस्तों डेथ में बॉलिंग करने आएंगे। मेनली दोस्तों ओवर नंबर सात और दोस्तों ओवर नंबर नाइन। अब बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो देखो दोस्तों कैप्टन तो मैं जा रहा हूँ आर विलियम्स के साथ, जैसा मैंने बताया दोस्तों ओपन बैटिंग करेंगे और दो ओवर बॉलिंग करेंगे। वाइस कैप्टन दोस्तों इस मैच में आपके लिए ध्यान रखिएगा वही सबसे गेम चेंजर रहने वाला है। अब वाइस कैप्टन का ऑप्शन देखिए, आपको फर्स्ट दोस्तों ऑप्शन मिल जाएगा हिलेरी, एक कंसिस्टेंट बैट्समैन है जो दोस्तों आपको एक्स्ट्रा पॉइंट विकेट कीपिंग से भी प्रोवाइड करते हैं और ओपन बैटिंग करते हैं। बेंजामिन को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, vice captain hit and miss type के प्लेयर है। यदि दोस्तों दस बॉल खेल लिए तो आपको डेफिनेटली आगे ध्यान रखिएगा पचास रन भी स्कोर कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों रिगीज को कोई ट्राई नहीं कर रहा है, बट दोस्तों आप इन पे ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो बिकॉज कैप्टन दोस्तों इन्हें देखो तो एक से दो मैच में एक एक ओवर का बॉलिंग दिया है और बैटिंग दोस्तों हमेशा टॉप ऑर्डर में करने आ रहे हैं। मैं दोस्तों right now as a vice captain नीचे से संत पॉल को ट्राई कर रहा हूँ, बिकॉज जैसा मैंने बताया था इनका रिकॉर्ड आपको बैटिंग से देखो तो तीन मैच में पचास रन स्कोर भी कर चुके हैं और वहीं दोस्तों बॉलिंग से आपको तीन मैच में तीन विकेट प्रोवाइड भी किए हैं। अभी के लिए दोस्तों ये टीम मेरा फाइनल टीम है, आप सभी दोस्तों इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद दोस्तों यदि इस कॉम्बिनेशन में कोई प्लेयर ना खेले या दोस्तों टॉस को ध्यान में रखते हुए मेरे को इसमें कोई भी चेंजेस करना होगा तो फाइनल कॉम्बिनेशन में आपको फिर से अपडेट करके टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा देने का, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ठीक ना दोस्तों, फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.